प्रेंड वेलकम टू क्रेकट मैं हूं आरभी पिछले वीडियो में मैंने आपको कलेंडर के तीन टाइप बताये थे ठीक है आप उसके आगे चौथा टाइप चौथा टाइप है आपका जब सब चीज अलग होती है तो देखें उसको तो अगला टाइप है आपका परिवर्तन दिन परिवर्तन मा परिवर्तन साल मतलब सब चीज में परिवर्तन है ठीक है सारी चीज अलग अलग है जिस किसी ने भी वीडियो नहीं देखा पहले वाला इसके पहले वाला वो सौल नहीं कर पाएगा तो पहले व को 10 March 2013 को सोमवार था तो 27 अगस्ट 27 अगस्ट 2017 को कौन सा दिन होगा ठीक है कैसे solve करेंगे इसको जैसे आभी तक हम तीन टैप करते आए हैं वैसे ही इसको solve करेंगे इसमें देखें सबसे पहला टाइप जब क्या होते थे दिन अलग अलग होते थे तो यहां पर पहला टाइप लग जाएगा फर्स टाइप ठीक है जब मा अलग अलग होते थे सेकंड टाइप जब यह अलग अलग होते थे थर्ड टाइप तीनों टाइप इसमें लग रहे हैं ठीक है तो पहला टाइ जब माल अगलाग होते थे हम कैसा करते थे तो 27 में 10 जाएगा डिफ्रेंस दोनों का कितना होगा 17 होगा ठीक है बटे 7 कर देंगे और डेस मिल जाएगे हमको कितने और डेस मिलेंगे 7 दूने 14 तीन और डेस मिल ला है हमको इसमें 3 और डेस और कैसे पॉस्टेव या निगेटिव देखो सीधा जा रहा है 10, 11, 12, 13 तो यानि पिलस के 3 और डेस अब आते हैं मन्थ में मार्च से चलेंगे हमने वज़ाय तर छोटे से चलते हैं ठीक है मार्च मार्च में कितने और डेस होते हैं 3 और डेस मार्च के बाद अपरेल 2, अपरेल के बाद मई 3, और जून 2, जुलाई 3 लास्ट वाला काउंट नहीं होता है, अगस्ट काउंट नहीं होगा ठीक है, इनको जोड़ ले 3, 3, 6, 9, 9, 2, 11, 3, 13 इसमें 13 आपको मिले बटे साथ कल ले कितने और डेस 7 और 6, 13, यानि 6 और 10 आपको मिले इसमें ठीक है और कैसे हैं, पोजिटिव या निगेटिव मार्च, अपरेल, मई, जून, जुलाई, अगस्ट सीधे सीधे चल लाए है, यानि पोजिटिव होंगे, तो आपके ये पोजिटिव हैं 6, अब आते हैं येर में 2013 से 2017 कितने साल का डिफरेंट है difference है, स्वरी 2013 से 2017 4 साल का डिफरेंट है इन 4 साल में कितने leap year और कितने normal year तो आपको पत दिख रहा होगा सीधे सीधे कि 1 leap year मिलेगा कौन सा वाला, 2016 वाला, इन दोनों के बीच में 2016 ही ऐसा है जो leap year है नार्मल येर, एक लीप येर में 2 ओडेस, और नार्मल येर में 3 ओडेस, यानि टोटल कितने होगा है, 5 ओडेस, और ये किसके हैं, प्लस के पॉजिटिफ हैं, क्योंकि सीरीज में आंगे बढ़ रहे हैं, 2,13,14,15,16, ठीक है, अब आपके पास कितने ओडेस हैं, 5,3,8,8,8,6 है, 14 ओडेस, यानि आपके पास, टोटल 14 ओडेस हैं, सारे पॉजिटिफ किते, ठीक है, साथ से भाग देंगे, तो 0 ओडेस बचेगा, पूरा-पूरा चला जाएगा, दो बार, साथ दुनी 14, कोई ओडेस नहीं बचा, यानि क्या होगा, वही का वही दिन, सोंबार का, समझ में आया, समझ में आ गया न, कोई दिक्का थे, तो कमेंट में बताएं, अगले कोशन में चलें, अगला कोशन आपकी स्क्रीन पर, यदि 30 अक्टूबर 2011, 30 अक्टूबर 2011 को गुरु बार था, तो 12 अप्रेल 2005 को, 12 अप्रेल 2005 को कौन सा दिन होगा, तो देख लें दोनों का डिफरेंस, कितना है, 18 बटे साथ करेंगे आप, तो आएगा माइनस का 4 और डेस, माइनस क्यों, क्योंकि यह रिवर्स में है, ठीक है, अब माहिने में आएं, अप्रेल आपकी 2 माहिने की, 2 odd day की, sorry, अप्रेल के बाद माई, 3, माई के बाद जून, 2, जून के बाद जुलाई, 3, जुलाई के बाद अगस्त, 3, अगस्त के बाद सितंबर, 2, ठीक है, यह odd days माहिने में निकालना हमने पिछले वीडियों में बताया है देख लें जाके अगर कोई दिक्कत है तो count करने इनको 3, 3, 6, 3, 9 9, 2, 11 11, 2, 13, 2, 15 15 बच रहे हैं बटे 7 करेंगे बचेगा आपका 1, एक odd days बचेगा और कैसा बचेगा minus का, क्यों? क्योंकि यह reverse जा रहा है ठीक है? minus का यह किसमें बचा और हम इसा याद रखें, जो last वाला होता उसको count नहीं करते हैं, यह भी पिछले वीडियों में बताया है मैंने, यहां तक होगे आपका माहिने तक, अब चलते हैं साल में 2011 से 2005, कितने साल का difference है 6 साल का difference है इन 6 सालों में कितने leap year, कितने normal year आप देखें दोनों में तो 2008 सिर्फ एक ऐसा है इन दोनों के बीच में जो leap year है यानि एक leap year है और 5 normal year है एक leap year बराबर 2 odd days 5 normal year बराबर 5 odd days, तो यह कितने हो गए? 7, 7 बटे 7 करेंगे 0 आएगा, कोई odd days नहीं बचेगा अगर बचता कोई odd days तो minus का होता वो भी, क्यों? क्योंकि साल भी reverse हो रहा था जो सीधे जा रहा है, वो positive जो पीछे reverse आ रहा है, वो negative रहेंगे ठीक है? अब देख लें minus का 4 आपके पास इधर था और minus का 1 इधर दे कितने odd days हैं आपके पास? minus के 5 odd days है total आपके पास तो आप क्या करेंगे? minus 5 घटा लेंगे अगर किसी को reverse घटानने में दिक्कत हो रही है minus के वज़े से दिक्कत हो रही है तो 7 में घटा लें 7 में आप घटाएंगे minus का 5, तो कितना बचेगा? plus का 2 बचेगा? plus का 2 इसमें कर दें groove आर प्लस 2 कर दें क्या आएगा? तनी बार आएगा आप groove आर माइनस 5 कर लीजे या groove आर प्लस 2 कर लीजे तनी बार ही आएगा ठीक है? समझ में आ गया अगले question में चलें अगला question है आपका screen पर अगर 15 जून 15 जून 2015 को बुद्धवार था 15 जून 2015 को बुद्धवार था तो एक अगस्त 1999 तो एक अगस्त 1999 को कौन सा दिन होगा? ठीक है? लगाएं इसको देखिए फिर से ये reverse जा रहा है कितने बचेंगे? 14 इन दोनों के difference 14 बटे 7 यानि 0 आपके odd days माइनस में जा रहा है या प्लस में जा रहा है कोई मदलब नहीं उससे ठीक है? अब आपका फिर से माइनस चलते हैं किस से चलेंगे? जून से जो छोटा होता है उससे चलते हैं हमेशा जून कितने का होता है? दो जुलाई तीन की लाश्ट वाला काउंट होता नहीं है अगस्ट काउंट होगा नहीं ठीक है? यहां तक आपके कितने? पांच और कैसे? प्लस के क्योंकि यह तो सीधे चलना है यह तो रिवर्स जानी रहे है जून जुलाई अगस्ट सीधा चलना है तो प्लस का पांच है अब आते हैं साल में कितने साल का डिफ्रेंसें में कि 16 साल का है डिधा देख लेहों 2015 से इन 16 साल में कितने ली पर कितने नारम लिया अगर हम इस डिफ्रेंस को चार से भाग करके देखते हैं तो हमको चार और डिस मिल लाएं ठीक है यह सीधे सीधे 4 मिल लाएं अब हम दर देख लें कौन-कौन से होंगे 1999 तो है नहीं तो कौन सा होगा 2000 होगा फिर 2004 होगा फिर 2008 होगा फिर 2012 होगा इन दोनों के बीच में इतने ही होंगे एक दो तीन चार चारी हैं चार और डेस हैं आपके पास चार लीप इयर है तो कितने नार्मल इयर बारा नार्मल इयर होंगे ठीक है चार लीप इयर मतलब आठ और डेस बारा नार्मल इयर वराबर बारा और डेस बारा आठ बीस बीस और डेस आपको यहां से मिले साथ का our data आपको मिले साल में सो च्छय 25 मतलब कौन से हैं यह माइनस के हैं कि क्यों साल पीछए जा रहा है साल डिवर्स जा रहा है तो यह के माइनस के 2006 अब देखें आप माइनस की 6 यह हैं प्लस के फाइब यह सिरक टेफ ने हैं और दिस्ट बच रहें माइनस का एक बच रहा है कि टोटल आपके पास माइनस का एक है V1-1 यह बोद्दवार में लें कितना आएगा ऐगा कि यहां तक समझ μέ गया होगा वीडियो देखें आप दौनों वीडियो देखें पहली और दुसरी अगर नहीं समझ में आ रहा कहीं भी कोई दिक्कत है तो आप कमेंट में बता सकते हैं ठीक है अगले टाइप में चलते हैं अब आपका अगला टाइप है बहुत इंपॉर्टन टाइप है यह से आपने पेपर में देखा होगा कि वह सीधे-सीधे दिन पूछता दिन निकालना दिन बढ़ी है तो वो निकाल सकते हैं आप उससे अगला टाइफ है आपका टाइफ दिन ज्याद करना ठीक है कैसे करेंगे पहला कोछिंछ ले लें पहला कौछिछन है पंदरा अगस्त 1947 को कौन सा दिन था ये बहुत आठा कोशिन पहले छोटे एक जामों में बहुत आया है 15 अगस्त 1947 को कौन सा दिन था कैसे निकालेंगे अगर हम बुक के साफ से देखें देखिए बुक है मेरे पास उसमें लिखा हुआ है तारीक, प्लस महिने का कोड, प्लस सताबदी का कोड, प्लस बर्स, प्लस बर्सों के अंकित, दो अंकों का पूरांग बठे चार बठे साथ, इस तरह निकालेंगे, आप याद करेंगे, तो पेपर कभी क्रॉस नहीं कर पाएंगे, एक नमबर के कोश्चन में इतनी सारी चीज करेंगे, आपको ये तो पता होगा, जिस दिन पेपर देंगे, कि उस दिन तारीक क्या है, और उस दिन दिन क्या है, इतना तो पता ही होगा, जैसे मैं आज से निकालना हूँ, आज है आपकी 16 जून 2020, और दिन मंगलवार है, तो मैं आज से निकाल सकता हूँ, यानि 16 जून 2020 को मंगल हो आ रहे हैं तो हम इससे निकाल सकते हैं ठीक है निकाल लों इन में कितने का defense है एक का defense है और कैसा है minus का क्यूंग क्यूंग dove जा रहा है ठीक है अब इसमें साल में मैने में June 2 का July 3 की लास्ट वाला count नहीं होता है ठीक है ये कितने हो गए प्लस के 5 साल में आते हैं 2020 से 1947 कितने साल का अंतर है 73 साल का अंतर है 73 अब इन 73 साल में कितने लीप यहर और कितने नार्मल यहर निकाल ले अगर हम इसको चार से बाग देके देखेंगे तो चार एकम चार और चरुवट बत्तिस यहां तक पहुंच रहा है यानि कितना अठारा अठारा के आसपास आपके होने चाहिए लेकिन देखिए 2020 यह भी तो लीप यह है यह भी कांट होगा देख लेते हैं वैसे निकाल के दे 48 के बाद 52, 52 के बाद 56, 56 के बाद 60, 7 के बाद 64, 64 के बाद 68, 68 के बाद 72, फिर 76, 76 के बाद 80, 84, 88, 92, 96, 20, 2000, 2004, 2008, 2008, 2012, 2016, 2020 देख लें कितने हो गए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उननिस हो गए उननिस ठीक है तो आँगे करें उननिस लीप एर हैं तो नार्मल एर कितने होंगे तियत्तर में जब आप उननिस घटाएंगे तो कितने बचेंगे 54, 54 बचेंगे, 54 आपके नार्मल एर है, यह कितने होंगे, 38 और डेस, लीप एर में आपके 38 और डेस और नार्मल एर में आपके 44 और डेस, इन दोनों को जोड़ ले, कितना आ रहा है, 92, 92 वटे 7, 1 दोट साथ करेंगे, कितने ओड़ेस मिलेंगे आपको, साथ एकम साथ, और साथियां 21. एक बच रहा है, एक ओड़ेस है आपके पास, कैसा माइनस का, क्यों, क्योंकि यह भी रिवर्स जा रहा है, अब आप देखें, माइनस का 1, माइनस का 1, कितने होगे माइनस के 2 प्लस का 5 तो कितने बचेंगे टोटल और डिस कितने बचेंगे प्लस के 3 आप मंगल वार प्लस 3 कर दें कौन सा दिन आएगा मंगल बुद्द गुरू सुक्र सुक्र वार आपका आंसर है जी 30 सेकंड में निकाल लिया आप और जल्दी निकाल लेंगे अगला कोश्चन है अगला कोश्चन है आपका स्क्रीन पर 26 जन्वरी 1950 को कौन सा दिन था 26 जन्वरी 1950 को कौन सा दिन था वाइप करेंगे हम फिर से आज कौन सा दिन है आज है आपका 16 जून 2020 को मंगलवार ठीक है डिफ्रेंस कितने का है दस का है साथ से भाग देंगे कितने और डेस तीन और डेस और कैसे पॉजिटिप प्लस के चलेंगे अब जन्वरी से जन्वरी कितने के तीन की फरवरी जीरो की मार्च तीन का अपरेल दो की माई तीन की ठीक है माई के बाद जून काउंट नहीं होगा क्यों नहीं होगा लास्ट वाला काउंट नहीं होता है चाह सीधे चलें या उल्टे चलें जोड लें तीन तीन च्छे तीन नो नो दो ग्यारा ग्यारा पिटे साथ करेंगे कितना आएगा चार कैसे चार और डिस कैसे आएंगे कैसे आएंगे रिवर्स यानि माइनस के माइनस के चार और डिस मिले आपको ठीक हैं आप करते हैं साल में दो हजार पचास और दो हजार बीस कितना साल के डिफ्रेंस सतर साल इन सतर साल में कितने रीपी है कितने नार्मल यह अभी पिछले वारा कोश्चन बताया था वह 47 से था तो 48 वाला एक छोड़ दीजिए कितने हो जाएंगे 18 पिछले वारे कोश्चन में कराया था ना 1947 से और यह 50 से है 2020 तक तो उसमें एक था 48 एक ज्यादा हो रहा था वह इसमें बावन से काउंट होगा 52 से काउंट होगा ठीक है तो आपके 18 मिल जाएंगे अगर 18 आपके लीप यह हैं तो नार्मल यह कितने होंगे 52 ठीक गटनांगे तो 52 आएगा 18 लीप यह यानि चात्यस और डेस बावन नार्मल यह यानि 52 यह इन दोनों को जोड़ने कितना जाएगा 36 और बामन जोड़ेंगे कितना आएगा 88 88 बटे 7 करेंगे कितने ओट डिस आएगे 88 बटे 7 साथ से काटें, साथ से कम साथ फिर 18, 14 यानि आपके 4 ओट डिस फिर आएगे 4 ओट डिस बचे और 4 ओट डिस आपके positive होंगे negative होंगे, reverse जा रहा है साल यानि negative माइनस में ठीक है अब देख लें, माइनस के 4, माइनस के 4 कितने हो गए, माइनस के 8 और माइनस के 8, प्लस के 3 कितने बचेंगे, माइनस के 5 माइनस के 5 ओट डिस टोटल हैं आपके पास तो घटा दे मंगल बार माइनस 5 या इसको साथ में घटा दें, बचेंगा प्लस का 2, तो मंगल प्लस 2 क्या आएगा, बुद्र और गुरू, गुरू बार आएगा आपका ठीक है, गुरू बार आया, समझ में आया कैसा लगा, बहुत ही ज़्यादा इजी है किसी का भी दिन निकाल सकते हैं, कोई भी आपको तारिक दी हो उसका दिन आप निकाल सकते हैं, आज से ले लें उसी दिन से ले लें, उस दिन का तो सब को पता होगा ना कौन सा दिन है जैसे आज 16 जून है, तो आज मंगलवार है, आज का तो पता है हमको हम आज से ही ले लेंगे क्यों हम कोड लगाएं क्यों अपना बरबाद करें कि ठीक एक कोशन अगला कोशन कोई डेट ले लेते हैं कोशन आपकी स्क्रीन पर है 7 अगस्त प्राइस अगस्त 1996 को कौन से दिन होगा तो आज कितनी है 16 जून 2020 को मंगल बार निकालने से यहां कितने का कितने का डिफरेंस नौ का और कैसा माइनस का बटे साथ करेंगे यानि माइनस के दो और डिस यहां मिलेंगे आपको अब यहां देखें जून 2 का जुलाई 3 की साल में कितने साल का डिफॉरेंस दोनों में चौवचत साल का अंतर है प्रिस चौवच多 और है यह चार बटे रहे हैं ज्सको चौवचत के डिखा यह निकल रहे हैं 2000 के बाद 2004 2004 के बाद 8 फिर 12 फिर 16 फिर 20 कितने हो रहे हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 हो रहे हैं और क्या हो रहा है कि ये 7 अगस से पूछ रहा है ये जो लीपियर दिया है आपको 1996 ये 7 अगस से है अगर ये जनवरी होता 7 जनवरी होता तब तो ये साल काउंट हो जाता लेकिन ये फरवरी से आंगे निकल चुका है लीपियर में फरवरी 29 की होती है वही एक एस्टर दिन मिलता है हमको लेकिन ये क्या है अगस फरवरी से आंगे निकल चुका है तो ये 1996 काउंट नहीं होगा 1996 count नहीं होगा ठीक है अगर ये फरवरी के पहले होता जैसे आपका 29 फरवरी के भी पहले होता तो आपका एक odd days मिल जाता इस साल में count हो जाता लेकिन ये फरवरी के बातगा है वो नहीं जुड़ेगा ठीक तो 1996 जुड़ेगा नहीं 6 आपके पास sleep year है तो 18 आपके पास normal year होंगे 6 बरावर 12 और 18 बरावर 18 ये कितने होंगा 30 30 बटे 7 करेंगे तो 2 odd days 28 बार पूरा पूरा जा रहा है तो 2 odd days मिले और कैसे minus के क्योंकि reverse जा रहा है अब आपके पास minus के 2 minus के 2 कितने हो गए minus के 4 और plus के 5 कियानी कितना बचा है total odd days आपके पास plus का एक odd days आपके पास बचा क्या करेंगे plus का एक जोड़ दीजे कौन सा दिन आएगा बुद्ध बार समझ में आया ना बहुत ज़्यादा सिंपल है किसी भी तरह निगाल सकते हैं कोई भी तारीक निकाल सकते हैं लेकिन आप पहला वीडियो जरूर देखें पहला वीडियो नहीं देखेंगे तो यह समझ में नहीं आएगे कि कैसे किये हैं ठीक है तो यह आपके कलेंडर यहां तक खतम झाल